मालदीव के राष्ट्रपति इन दिनों भारत दौरे पर हैं। सोमवार को पीएम मोदी और राष्ट्रपति सोलिह के बीच प्रतिनिधिमंडल स्तर की बातचीत हुई। प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता के बाद संयुक्त प्रेस वक्तव्य में दोनों नेताओं ने संबंधों को मजबूत करने के संकल्प के साथ ही रक्षा, सुरक्षा समेत तमाम मसलों पर मिलकर काम करने पर सहमति जताई। मालदीव में नई सरकार बनने के बाद राष्ट्रपति सोलिह ने अपने पहले विदेश दौरे के तौर पर भारत को चुना, जो भारत और मालदीव के संबंधों के लिहाज से खासा महत्वपूर्ण माना जा रहा है।
करीब एक महीने पहले देश की सत्ता संभालने के बाद अपने पहले विदेश दौरे पर भारत पहुँचे मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम द्विपक्षीय मसलों पर विस्तार से बात की। इस बातचीत का लक्ष्य द्विपक्षीय संबंधों में नए अध्याय की शुरुआत करना था। प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता के बाद संयुक्त प्रेस वक्तव्य में दोनों नेताओं ने संबंधों को मजबूत करने का संकल्प तो साथ ही रक्षा सुरक्षा समेत तमाम मसलों पर मिलकर काम करने पर सहमति जताई। पीएम ने मालदीव के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए एक अरब चालीस करोड़ डॉलर की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की।
भारत हमेशा आपके साथ है। मुझे खुशी है कि इस प्रतिबद्धता की प्रत्यक्ष अभिव्यक्ति के तौर पर मालदीव के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए बजट सपोर्ट, करेंसी स्वैप और रियायती लाइन्स ऑफ क्रेडिट के रूप में 1.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर की आर्थिक सहायता भारत मालदीव को प्रदान करेगा।
प्रधानमंत्री ने कहा कि दोनों देशों के सुरक्षा हित एक दूसरे के साथ हैं और दोनों पक्ष हिंद महासागर क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करने के लिए एक साथ काम करेंगे।
राष्ट्रपति सोलिह सौहार्दपूर्ण और मित्रता भरे वातावरण में बहुत इन्फॉर्मेशन, विचारों, संस्कृति रियायती लाइन्स ऑफ क्रेडिट के रूप में 1.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर दोनों देशों के सुरक्षा हित एक दूसरे से जुड़े हुए हैं।
पीएम ने जोर देकर कहा कि भारत और मालदीव अपने देशों में किसी ऐसी गतिविधि की अनुमति नहीं देंगे जो एक दूसरे के हितों के लिए हानिकारक हो सकता है।
इस क्षेत्र की स्थिरता के लिए एक दूसरे के हितों और चिंताओं के प्रति सचेत रहने पर भी हम एकमत हैं। साथ ही ऐसी किसी भी गतिविधि के लिए हम अपने देशों का उपयोग नहीं होने देंगे जिससे एक दूसरे का नुकसान हो।
प्रधानमंत्री ने सोलिह को मालदीव के विकास में हर संभव मदद का आश्वासन दिया। इसके अलावा दोनों देशों के बीच वीजा सुविधा, सांस्कृतिक सहयोग, कृषि कारोबार तथा सूचना संचार तकनीक सहित चार समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए। इस दौरान सोलिह ने कहा कि हिंद महासागर में समन्वित गश्त एवं हवाई निगरानी के जरिए समुद्री सुरक्षा को मजबूत बनाने के लिए दोनों देश सहमत हुए।
Important aspect of our discussions was our mutual aspiration and needs for regional stability and also agreed to strengthen maritime security in the Indian Ocean region.
Through coordinate patrolling and aerial surveillance, exchange of information, including cooperation in the areas of training and capacity building.
सोलिह तीन दिवसीय सरकारी दौरे पर रविवार को दिल्ली पहुँचे। सोमवार को उनकी बैठक विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के साथ भी हुई और दोनों ने आपसी हितों के द्विपक्षीय संबंधों और क्षेत्रीय मुद्दों पर चर्चा की। इससे पहले मालदीव के राष्ट्रपति ने राजघाट पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की समाधि पर श्रद्धांजलि अर्पित की। गौरतलब है कि चुनावों के बाद हाल ही में सोलिह ने मालदीव की सत्ता संभाली है। सोलिह के शपथ ग्रहण में पीएम मोदी ने भी हिस्सा लिया था। अभिषेक झा के साथ DD News.